गर्म्यों में लू से बचने के लिए आज हम जल जीरा की रसिपी लेकिया आएं जल जीरा में । जल जीरा में कई मसारों का उप हींग को ब्ढूनैंगे अब शोठा सान के वाय की चुति चुटक की हीग को डालेंगे घास की फ्लेयम को रखेंगे Natrm कि मेहक आने लगी है अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको इक बॉल में निकाल देंगे में एक मिल्सिकाः यहार के डिख्णी डिलएंगे इसमें हम एक मुठी पुदिँने के पत्यों कि अच्छे से ऎकले ऑक आंची यहारी लिए है पुदिने के अच्छे से आधक डान सुवच हच भते शरब द करी विश Nasam हींग पीष लेगे पानी के पेस्ट है और एक पानी के पेस्ट बना दिया है ये हम तीन कप थंडा पानी लेएंगे इसी हम धनीए के पेस्ट को डालेगे इसमें हम एक चमच चीनी डालेंगे यह मैं पिसी वी चीनी ले रही हूं आप चीनी के दाने भी ले सकते हैं उनको डालकर आप उसे घोल लें मैंने पिसे चीनी इसने लिए क्योंकि आसानी से यह मिल जाएगी हमें घोलनी नहीं पड़ेगी आदा चमच हम काला नमक लेंगे इसको भी डालेंगे एक चमच हम रेगुलर नमक लेंगे नमक आप अपने इच्छा के नुसार भी डाल सकते हैं एक चम्मच हम अम्चुन पाउडर बनाने का लिए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख सकते हैं इसको भी डाल देंगे अब हम इन सबी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह मैंने एक नीवू का रस लिया है इसको मैंने निकाल लिया है इसको भी आलेंगे अब हम एक चल्डी की सायता से जलजीरा को चान लेंगे जलजीरा पानी को हमने चान लिया है यह देखे मोटा धनिया पोदीना अध्रप जो पीछने में रह गई थी वह बच गया है अब इसको भी बारिक काट का फिर जलजीरा पानी बना सकते हैं अब हम इसको निकाल देंगे और बूंदी डाल कर सर्फ करेंगे हमारा जलजीरा पान के तयार है आप गर्मियों में लू से बचने के लिए अपने परिवार को और फ्रेंट्स को बना कर सर्फ कर सकते हैं मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अब मंगली रेसिपी के साथ आप से मिलते हैं नमश्कुआ प्रेंगे